अग्यात करुन से गेहूं के फसल में लगी भीशन आग ने 300 भीगे गेहूं की फसल को जला कर राख में तब्दील कर दिया बहराई जनपत के थाना बोडी छितर के अमवा तेतारपूर में शनिवार को आग लग जाने से तेज हवा के जोकों के बीच आग ने विक्राल रूप धारण कर लिया खेतों में खड़ी सैग्डों भीगे गेहूं की फसल जल कर राख हो गई सुचना पर दमकलकर्मियों की टीम मौके पर पहुँची लेकिन तब तक काफी नुकसान हो चुका था किसानों ने ट्रैक्टर से जुताई कर आग बुझाने का काफी परियास किया मैसी तैसिल के बलाग फखरपूर के ग्राम पंचायत अमवा तेतारपूर में खेत में लगी आग से लगबग 85 किसानों की 300 भीगे गेहूं की फसल जल गई हवा के चलते ग्रामियों को आग बुझाने में काफी मशक्कत करनी पड़ी अंतता ट्रेक्टर से जुताई कर ग्रामियों ने किसी तरह आग पर काबू पाया मौके पर बॉंडी थाना द्यक्ष, आर्डी मौरे, समेथ, लेक पाल, डायल 112 के करमशारी, एंबुलेंस वच्छेत्री लोग मौजूद रहे मैसी तैसिलदार विपिल कुमार सिंग ने बताया कि फसल नुकसान का आकलन कराया जा रहा है और किसानों को सरकार द्वारा मदद दिलाई जाएगी सियाइव इंडियनूस के सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबातर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें